नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Foodie SaV चैनल में। और आज हम फिर से एक बार आए हैं पिकनिक पर। हसदेव नदी पर जगह है इस बार देवरी चिचोली। और आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन। तो तेल, सरसों का तेल गर्म होके जब धुआँ छोड़ा, फिर हमने इसमें चिकन डाल दिया है। और चिकन को इस बार हम पहले तल लेंगे। और हसदेव नदी का ये किनारा है, जगह है देवरी चिचोली गांव। और मैं आपको आगे यहाँ का दृश्य भी दिखाऊंगा, बहुत ही सुंदर जगह है। अगर आप यहाँ आसपास रहते हैं तो यहाँ पे एक बार ज़रूर विज़िट कीजिए। नदी में नहाने का आपको बहुत ही आनंद मिलेगा। बहुत ही साफ और स्वच्छ पानी है यहाँ पे हसदेव नदी का। ये बलौदा ब्लॉक, जांजगीर ज़िले के बलौदा ब्लॉक में है, पहरिया के पास, पहरिया से लगभग दो किलोमीटर दूर है। इस तरह से चिकन हमने तल लिया है। पिकनिक पर हम लोग छः लोग आए हुए हैं, जिसमें से पांच मांसाहारी और एक शाकाहारी है। तो दो किलो चिकन हम लोग बना रहे हैं। ये देखिए कुछ नज़ारे आपके लिए है। देवरी चिचोली का बहुत ही सुंदर पानी है और यहाँ आके आपको ज़रूर मज़ा आने वाला है। चिकन हमने तल के निकाल लिया। अब इसमें थोड़ा और तेल डाल के जीरा डाल देते हैं। जीरा के बाद हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। ये खड़े मसाले डाल दिए हैं, जिसमें खड़ा धनिया, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च थी। अब इसमें हमने लहसुन डाल दिया है और तेज़पत्ते डाल दिए हैं। पिकनिक में जो खाना बनता है उसमें किसी एक की मर्जी नहीं चलती, जितने लोग आए हुए होते हैं सभी की भावनाओं का सम्मान करना होता है। इसलिए जो जब बोले कि ये डाल दो तो हम वो डाल देते हैं, जितना डालो तो उतना डालते जाते हैं। और यकीन मानिए इस तरह से बना हुआ जो खाना होता है बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। अब इसमें हरी मिर्ची डाल रहे हैं हम लोग और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो चार पांच लोगों को दिमाग लगता है और सभी अपनी अपनी इच्छाएं प्रकट करते हैं और इस हिसाब से सब्जियां बनते जाती है और अपने आप उस पर स्वाद आता है। कुछ ने बोला खड़ी लहसुन डालेंगे, चलो डाल देते हैं। प्याज जब अच्छे से भुन जाए, इसमें हम धनिए की डंठल डाल रहे हैं, पत्ती बाद में डालेंगे और फिर इसे और पकने देंगे। चूल्हे में बने हुए चिकन का स्वाद ही अलग है। अब इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं।
जब हम दुकान पे मसाले खरीद रहे थे, दुकान वाले ने एक नया मसाला दिया हमें, कांदा लहसुन का मसाला, वो भी हम आगे डालेंगे इसमें। तो उसने उस मसाले की बहुत तारीफ़ की तो हमने भी कहा दे दो, लेकिन अगर स्वाद अच्छा नहीं आया तो आके तुमको वापस पे लेंगे। अब हल्दी डाल देते हैं इसमें। ये है वो कांदा लहसुन मसाला जो दुकानदार ने अपनी गारंटी पे दी है। आगे हम बताएँगे इसका स्वाद क्या था। इस तरह से हमारा चिकन बनने जा रहा है। दो पैकेट कांदा लहसुन मसाला उसने दिया था, वो डाल दिया हमने। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। बस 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 करो भाई। चलो ठीक है, अब इसमें धनिया पाउडर डाला जा रहा है। ये जा रहा है थोड़ा चिकन मसाला। लगता है ये चिकन मसाला नकली मिल गया है हमें, क्योंकि इसका कलर थोड़ा अलग दिख रहा है। एवरेस्ट के चिकन मसाले की तरह तो दिखाई नहीं दे रहा है। फिर भी हमारा चिकन का ये जो मसाला है बहुत अच्छा लग रहा है और अच्छे से पक रहा है। जब ये नमक जा रहा है इसमें, नमक स्वाद अनुसार। अब चिकन जो हमने तल के रखा था वो इसमें डाल देंगे और मसाले के साथ पका लेंगे, ताकि मसाले के साथ ये बढ़िया से मिक्स हो जाए और मज़ा दे। भाई ने कहा कि आधा डाल लो, उसके बाद डालना। तो पहले आधा मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद बचे हुए चिकन को फिर डालेंगे। उन्हें डर था कि कहीं कढ़ाई से बाहर ना आ जाए, मसाला ज़्यादा हो जाए कढ़ाई से। ये लो, बाकी के बचे हुए डाल देते हैं और अब सबको मिक्स करके पकाएँगे फिर से 10-15 मिनट के लिए। यह हमारा चिकन बढ़िया पकने लगा है। आज संडे का दिन है और इस जगह पे बहुत भीड़ है, मुश्किल से हमें जगह मिल पाई है। अगर आप संडे आ रहे हैं तो सुबह नौ बजे ही यहाँ पहुँच जाएँ, तब आपको बहुत अच्छी जगह मिलेगी। नहीं तो किसी पेड़ के नीचे ही, छोटे पेड़ के नीचे कम छाँव वाली जगह पे आपको थोड़ा और नमक डाल देते हैं इसमें चिकन बनाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ बहुत भीड़ हो जाती है। हालाँकि जगह सबको मिल जाती है। अब इसमें पानी शामिल करते हैं और बढ़िया से इसमें उबाल आने देंगे।
और पानी डालते हैं क्योंकि हम इसे चावल के साथ खाने वाले हैं तो हमें अच्छी ग्रेवी की ज़रूरत पड़ेगी। और डालो भाई, और डालो, भर के डालो। ये देखो, अब दिखा ना मस्त। ढक दो बोल। अब इसको बढ़िया से उबलने देंगे। हमारा चिकन लगभग बनने को तैयार है। इसमें उबलने के बाद धनिया पत्ती डालेंगे और चावल चढ़ाएँगे और नहाने चले जाएँगे। एक दो बच्चे हमारे साथी जो हैं वो चावल बनाएँगे, हम लोग भागने वाले हैं नहाने। देख रहे हो कैसा मस्त बन रहा है। तो दोस्तों, पिकनिक पर जाना ठंडी के मौसम में बड़ा ही मज़ेदार होता है। आज जब आप भी अपने साथियों के साथ जाएँ और पिकनिक एंजॉय करें, गया इसमें धनिया पत्ता और ये लगभग रेडी है। ये कहाँ प्याज का छिलका डाल रहा भाई। ये जो बड़बड़ बड़बड़ की आवाज़ आती है, ये बहुत ही सुकून देने वाला होता है। चावल बनना चालू और हम जा रहे हैं नदी नहाने। वापस आके चावल और चिकन का आनंद लिया जाएगा। ये देखिए, शानदार चिकन बना हुआ है, ग्रेवी देख के मज़ा आ रहा है। ये देखिए, है ना, ज़बरदस्त। चिकन की सब्ज़ी आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट पर ज़रूर बताएँ। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल हमारा सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और मज़ा आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपके कोई सुझाव हैं तो हमें ज़रूर लिख कर बताइए। ये हमारे दुर्गेश भैया, ये रूपेश साव, इधर हमारे नवीन भैया और सतीश भैया। कौशिक जी की फ़ोटो मैं ले नहीं पाया, वो भी हमारे साथ थे। और ये जा रहा है मोनू साव की थाली में, जिसको जो पसंद है निकालिए और खाइए। यही तो आनंद है पिकनिक का। दोस्तों, अगर आपके आसपास भी कोई बढ़िया पिकनिक स्पॉट हो तो हमें सजेस्ट कर सकते हैं, हम लोग वहाँ ज़रूर घूमने जाएंगे। आप पिछली बार पिकनिक पे कहाँ गए थे हमें ज़रूर बताइए। क्या आपको दोस्तों के साथ पिकनिक पे जाना पसंद है?
Thank you दोस्तों, पिछले हफ़्ते मैंने मटन बनाई थी हांडी में, वो भी आप लोगों ने देखा है। अगर नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए। मटन हांडी में हमने बनाया था मटकी, काली मटकी में। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।